हेलो दस्तों कैसे हैं आप आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रॉप्शिपिंग मॉल के बारे में जो के हमारी नई वेबसाइट है पहले हमारी वेबसाइट थी evenquality.in लेकिन अब हमने अपनी वेबसाइट चेंज करती है जिसको हमने कर दिया dropshipping mall.com .com इसलिए किया है दोस्तों क्योंकि .com पे अब आप worldwide काम कर सकते हैं अगर आपको dropshipping करनी है तो आप all over the world dropshipping कर सकते हैं इसके लावा आप अपने products को all over the world sale कर सकते हैं .in पे वह बात नहीं होती ना वह traffic आता है तो चलिए ज़्यादा ना देर कर तो आपको बताते हैं इस platform के बारे में कि हमने इसमें क्या-क्या add किया है देखें यहाँ पे जो normal logo आ रहा है यह हमारी social media से related logo है जैसे facebook का store है यह हमारा इसके लावा आप यहाँ से follow कर सकते हैं यह हमारा group का link है जो telegram पे active है WhatsApp का group हम completely बंद कर चुके हैं because of security reasons को कि वहाँ पे एक तो number सबके एक दूसरे से share हो जाती है सबसे बड़ी बात है और लोग एक दूसरे को disturb करना शुरू कर देते हैं तो WhatsApp हमने easily बंद किया कि वहाँ पे security जो हो बिलकुल भी अच्छी नहीं है और इसके लावा spamming भी वहाँ बहुत जादा होती है ऐसा हमारे telegram group में बिलकुल भी नहीं है तो यहाँ से आप हमारा telegram group join कर सकते हैं जहां अभी 600 प्लस members है इसके लावा यह हमारा YouTube channel का link है यहाँ से आप सीधे हमारा YouTube channel open कर सकते हैं चलिए बागे बताते हैं आपको तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने देखिए अपना drop shipping mall में एक option add किया है कि यहाँ पे आप अपना अलग से separate store create कर सकते हैं जहाँ पे आपकी अपनी personal policies होंगी सब कुछ आपका होगा payment gateway आपका होगा logistic service आपकी होगी सब कुछ आपका होगा यानि कि हमारे store से बिलकुल अलग store आप create कर सकते हैं अपनी शर्तों के ऊपर तो इसके ब यह official email ID है यह number है मेरा जिस पर आप मुझसे बात कर सकते हैं इसके लावा दोस्तों नीचे terms and condition आप यहां से पढ़ सकते हैं अभी terms and condition कुछ add करना बाकी रह गया है एक terms and condition हम और add करने वाले हैं अपनी website में COD को लेके क्योंकि COD को लेके हमारे क्या है कि buyers की demand तो COD के लिए तो secure है ही है पूरी लेकिन जितनी buyer के लिए secure है उतनी ही seller के लिए भी secure है तो दो chances के बाद हम buyer को सीधे blacklist कर देंगे blacklist का मतलब होगा के वो आगे in future कभी भी हमारी website से किसी भी store के उपर से COD में purchase नहीं कर सकता हम उसके लिए COD जो है वो block कर देंगे permanently सिर्फ वो prepaid में ही purchase क सकता है अगर buyer refuse करता है या गलत address देता है तो यह हमारी location है यहां से आप हमारी location देख सकते हैं हमारी business related details देख सकता है यहां पे अगर हम click करेंगे तो हमारी location दीखाएगा कि हमारी store की location काहां पे है Google Map के अंदर इसके अलावा यहां मेरी detail है, यहां मेरा number है, यहां मेरा name आ रहा तो आप मेरे से contact कर सकते हैं, इस number के उपर कभी भी पूरा मेरा address है यहां पर, तो दोस्तों यहां पर अभी कुछ links और हैं ऐसे, जो login होने के बाद ही open होंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने यहां पर अभी warranty claim जो हटा होगा, ठीक है, तो अभी हम चलते है, drop shipping के अंदर सीधे मैं आपको इसके बारे में बता देता हूँ, actually सबसे जादा जो मेरे को call आई है, वो इसी page को लेग आई है, क्योंकि बहुत से जो viewers हैं हमारे वो confused हैं, तो मैं यहां पर आपको एक एक करके सारी चीज़ें clear कर देता ह तो पहला option जो है, वो हमारी drop shipping service के लिए, यानि कि उन members के लिए है, जो हमारी drop shipping service use करना चाहते हैं, जो हमारे products को, जो हमारी mall के products को अपनी website पे या another किसी platform पे sale करना चाहते हैं, तो यहां पर हमने registration का option दिया हुआ है, वो चाहत यहां से सीधे registration कर सकते हैं, इसको भी मैं किस लिए रखा है, दोस्त अचली आपको याद होगा अगर आपने पहले भी मेरे साथ काम किया है, तो पहले मैंने drop shipping service जो है, वो completely free रखी हुई थी अपनी website पे, तो पहले दोस्तों कुछ ऐसे लोग भी member बन गए थे, जिनका drop shipping से दूर दूर तक नाता नहीं था, और वो में हम से कहते थे कि हमें COD प्रोवाइड करा हो, हमें drop shipping के अंदर भी COD प्रोवाइड करा हो, तो इसलिए हमने यहाँ पर एक छोटा सा यह amount रखा हुआ है, यह देखने के लिए कि हम पहले यह चेक कर लें कि आप online payment कर सकते हो, या नहीं कर सकते हो, खास तौर पे हम अपने partial part है, यानि कि छुपा हुआ गोपनी part है, आप इसको ऐसे कह सकते हैं कि यह हमारे दूसरे stores हैं, जहां हम आपको manufacturing rate पर बहुत सस्ते rate पर products देते हैं, यह सिर्फ हमारे उनी members के लिए हैं, जिनोंने यहाँ पर registration किया हुआ है, without registration के इस option को member access नहीं कर सकता, अगर इसके उपर without registration के या normal viewer आके click करेगा, तो यहाँ पर error आएगा 404 का, यानि कि इसको वो access नहीं कर सकता, इस तरीके से, ठीक है, इसका मतलब यह नहीं है कि यह page नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर page तो है, यहाँ पर shops हैं, ठीक है, जहाँ पर आप अलग-अलग products देख सकते हो, लेकिन यह सि सकता है कि आप registered हो, आपने login ना किया हो, तो आप without login भी इसको access नहीं कर सकते, ठीक है, अब आजाते हैं दोस्तों, इस part के उपर यह क्या है, इस part को लेके भी बहुत सारे viewers में confusion था, तो इसको मैं आप clear कर देता हूँ, बहुत अच्छे तरीके से, देखिए, सबसे पहले तो आप add करो, ठीक है, हम आपको नहीं रोकेंगे, तीसरा option यह है कि आप अपना personal payment gateway लगा सकते हो, आपके पास payment gateway अगर नहीं है, तो हम आपको provide गरा देंगे, वो मैं आपको अब आगे बताऊंगा, और चौथा जो option है, वो है आपकी अपनी personal policies, तो इन 4 options के बारे में तो मैं आपको भी बता ही चुका हूँ, ठीक है, इसके लावा दोस्तों यहाँ पर आप पढ़ सकते है, note में मैंने लिखा हुआ, कि अगर आप अपना store create करते हो, तो यहाँ पर आपके पास GST होना mandatory है, लेकिन last में देखिए क्या लिखा हो है, for dropshipper, यानि कि अगर आप एक student हो, य कह सकते हैं, आपके पास GST फिलाल नहीं है, और आप अपना यहाँ पर store create करना चाहते हो, तो आप यहाँ पर store create कर सकते हो, लेकिन आप एक normal store create कर सकते हो, जैसे यहाँ पर आप shop देख रहे हो, तो यहाँ पर दोस्तों क्या है, कि अगर आपके पास GST नहीं है, तो जैसे मैं आपको भी एक shop दिखाई थी आप उस तरीके से एक normal shop तो open कर सकते हो normal store तो open कर सकते हो लेकिन आप अपना store drop shipping के अंदर open नहीं कर सकते यानि कि जो हमारा secret part है उसके अंदर आप अपना store create नहीं कर सकते उसकी वज़ा यह है कि हमारे जितने भी sellers हैं उनको जाहर सी बात है invoice तो च drop shipping करने का कोई भी मतलब नहीं बनता अगर आप अपने store से भी drop shipping service another sellers को देना चाहरे हो तो आपके पास GST होना चाहिए ठीक है अब आगे बढ़ते हैं अब आ जाते registration process के उपर यहां पे भी लोग बहुत ज़्यादा confuse हैं सारे point में करके clear कर देता हूं सबसे पहले है 200 रोप इंट्रेस्टेड हैं अपनी shop create करने में वो मुझसे पूछते हैं कि क्या guarantee आपके store पे orders आने की तो दोस्तो सबसे पहले यहां पे तो मैं आपको यह बात clear कर देना चाहता हूं कि आप एक multi million company के उपर जब invest करते हैं यानि कि Amazon जैसी website के उपर जब आप investment करते हैं तो वो भी आपको orders की कोई guarantee नहीं देते क्या आप उनसे कोई guarantee लेते हैं orders की तो आपको यहां पे orders की guarantee के बारे में मुझसे कोई भी बात नहीं करनी चाहिए क्योंकि मेरे group के अंदर ऐसे बहुत से members हैं जिनको एक एक साल से Amazon जैसी website की उपर भी order नहीं आया है तो दोस्तों हम भी आपक पर मेहनत करनी पड़ती है इसके बारे में मैं आपको पहले भी एक वीडियो दे चुका हूँ ठीक है अब आजाते हैं आगे तो यह है क्या देखिए आपको जब भी पहला order आएगा हमारी website के ओपर आप completely free अपना store open कर सकते हो लेकिन आपको जब भी पहला order आएगा तो पह कहते हो कि जी मैं 5% पर काम करूँगा तो आप 5% पर काम कर लो हमारे साथ अगर आप कहते हो कि जी मैं आपको 500 रोपे तीन महिने में दूँगा तो आप वो दे सकते हैं यह fees है तीन महिने की इसके लाव हम आपसे कोई भी ना extra commission लेंगे ना कोई hidden charge है ठीक है 500 रोपे तीन मह महिने पर माल लिजे आप यहां पर मेरे से 5% commission के उपर काम कर रहे हैं ठीक है 5% commission में in future आपको बहुत ज्यादा orders आने लगते हैं फिर आपको यह लगता है कि यार 5% हम mall को बहुत ज्यादा दे रहे हैं यानि कि आपको इतनी selling आ रही है कि वह आपको कहीं ज्यादा लग रहा इन options में से कोई भी चूज करते हो तो आप दुबारा फिर कभी भी 5% commission के उपर नहीं आ सकते इस बात का ख्याल रखिएगा आपकी वो choice एक ही बार होगी आप इन दोनों में से कोई भी एक बार चूज कर लो फिर हम आपके साथ commission में काम नहीं करेंगे और आप एक बार commission से ह हमारे साथ हट जाओगे तो ठीक है किलियर है अब दोस्तों यहाँ पर बात यह आ रही है मैं चाहता तो यह सारी चीजें भी आपको फिरी में provide करा सकता था कोई जरूरत नहीं थी मुझे आपसे commission लेने की कोई भी जरूरत नहीं थी मुझे आपसे monthly fees लेने की यह मैं वेबसाइट पर traffic जो है वह बहुत ही अच्छा है इसके लावा हमारी website का SEO भी बहुत अच्छा है हमारी website जो है by default Facebook से भी synchronize है और Google के search engine से और Google से भी बहुत अच्छे से synchronize है तो हमारी website का SEO भी बहुत अच्छा है वह मैं अभी आपको आगे दिखाता हूं कि कैसे आपने अ integration का देखिए बहुत कम charges है 6 महीने का 300 रुपए है ठीक है अगर आपके पास अपनी website है तो इसके लावा आपका देखिए 500 रुपए एक साल के लिए है यहाँ पे अब integration के बाद क्या होगा मैं वो भी doubts आपको clear कर देता हूं shop के अंदर जाने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर देखिए stores आ रहे हैं तो आप देखिए यहाँ पर आपका जो store का trademark होगा या जो भी name होगा वो इस तरीके से यहाँ पर link कर दिया जाएगा यहाँ पर हम आपकी website का cm जैसे store है इसी तरीके से यहाँ पर अब आपको आगे और बताता हूं दोस्तों तो देखिए आ जाते हैं नौर्मली अपनी website के उपर अब मैं आपको login करके दिखाता हूं एक user से जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर बहुत से options जो है वो login होने के बाद open होंगे तो वो मैं आपको दिखाता हूं कि कौन कौन से option open होंगे और जिस user से मैं login करने वाला हूं यह एक हमारा special user बनाया हुआ है test user है ठीक है तो इसके थूरू मैं आपको दिखाऊंगा तो अभी हम चलते हैं login के अंदर तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैं फिला login हो चुका हूं store के अंदर यहाँ पर देखिए login होने के बादी जैसे मैं आपको पहले दिखा रहा था अगर यहां देखें कोई भी link नहीं आ रहा है login होने के बादी आप देखें यहां पर link open हो गए यहां पर एक link to main shop है इसके लाबा यहां पर आ रहा है warranty के लिए तो यहां पर भी मैं कुछ link और add करूंगा जैसे एक advice देने वाल के बारे में अभी अगर आप website का integrate करते हैं या आपका store हमारी website के ऊपर है तो मैं आपकी products को किस तरीके से promote करूंगा वो मैं आपको दिखा देता हूं तो देखें यहां पर shop है हमारी अब हमारी shop का क्या system है कि जो भी product हमारी shop के अंदर आते हैं वो सीधे synchronize हो जाते हैं हमार store है यह synchronize है हमारे website के साथ अब यहां पर देखें क्या है कि यह जो link आ रहा है link to main shop इसे मैं आपको open करके नहीं देखाऊंगा तो इससे क्या होगा कि एक इससे आपको extra panel हम आपको और देते हैं उसमें क्या होगा कि आप products जो है वो जो भी product list करेंगे वो हमारी सीधे main shop के अ store के ऊपर भी आ जाएगा ठीक है यह products जो है automatically हमारे store के ऊपर आएं तो इस panel के through आप अपने maximum 10 products ठीक हम यहां पर 10 products आपको allow कर रहे हैं ऐसे कोई भी 10 product जिन से आपको लगता है कि buyers attract हो सकते हैं आपकी website पर या store पर वो 10 products आपको इस panel के अंदर add करने हैं आपके product add करते ही वो सीदे यहां पर आ जाएंगे हमारे store के अंदर और store पर आने के बाद आप एक minute के बाद ही देख सकते हैं वैसे तो add करते ही आपको facebook से जो है message आ जाएगा कि product जो है आपका shop के साथ synchronize हो चुका है लेकिन आप फिर भी एक minute के बाद जब check करेंगे तो आपका product जो हमारे facebook store के उपर होगा देखिए मैं बहुत ही जल्दी facebook के उपर अपने store का बहुत अच्छा का सा advertisement करने वाला हूं तो यहां से आपको viewers मिलेंगे कैसे मैं आपको यह दिखा देता हूं shop के अंदर जब आप add to cart करते हैं तो add to cart करते ही आप सीधे divert हो जाएंगे एवाना store के उपर ठीक ह इसी तरीके से जब आप facebook के उपर आते हैं तो यहां पर क्या होगा जैसे माली जी मैंने इस product के उपर click किया इस तरीके से check out on website के उपर हम click करेंगे और जैसे ही आप यहां पर click करेंगे add to cart के उपर तो automatically आप redirect हो जाएंगे yogurt store के उपर इस तरीके से तो आपको यहां से काफी अच्छा खासा traffic मिलेगा लेकिन याद रखेगा आपको traffic मिलेगा जभी जब आपके attractive price होंगे plus आपका product जो है वो attractive होगा hope दोस्तों आपके जितने भी doubts हैं वो clear हो गयोंगे इसके अलाव अगर आपको कोई भी suggestion हो तो आप मुझे दे सकते हैं ठीक है मैं उसका link भी डाल दूँगा तो link भी login के बाद वो enable हो जाएगा आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमारा group join कर सकते हैं वहां आप मुझसे Thank you